एक बार एक कलाकार ने अपने चित्रों की प्रदर्शनी लगाई उसे देखने के लिए नगर के सेक्डो धनवान वेक्टी भी पहुँचे एक लड़की भी इस प्रदर्शनी को देखने आई उसने देखा कि सब चित्रों के अंत में एक ऐसे मनुस्य का चित्र भी टंगा है जिसके मुह को बालों में ढख दिया गया था और पैरों पर पंक लगे थे चित्र के नीचे बड़े अक्षरों में लिखा था आउसर चित्र कुछ भद्दा सा था इसलिए लोग उस पर उपेख्चित ग्रिष्टी डालते और आगे बढ़ जाते लड़की का ध्यान प्रारम से ही इस चित्र की ओर था जब वो उसके पास पहुँची तो उसने पूछी लिया स्रीमान या चित्र किसका है कलाकार ने उत्तर दिया या औशर है लड़की ने दुबारा प्रस्ण किया आपने इसका मुह क्यों ढख दिया है इस पर कलाकार ने विस्तार से बताया, परदस्नी की तरह आउसर हर मनुस्य के जीवन में आता है, और उसे आगे बढ़ने की प्रेणा देता है, किन्तु सधारन मनुस्य उसे पहचानते नहीं, इसलिए वे जहां है वही पढ़े रह जाते हैं, जो आउसर को पहचान लेता है, वही जीवन में कुछ बिसेश काम कर पाता है, लड़की ने उत्सुकता से पूछा, इसके पैरों में बने पांखों का क्या रहस्य है, कलाकार बोला, यह जो आउसर आज चला गया, वो कल कभी नहीं आता, लड़की इस मर्म को समझ गई, और उसी छन से अपनी उन्नती के ल गई, धन्यवाद